साफ सफाई के मामले में एक नंबर की हैट्रिक बनाने के साथ साथ इस साल जनसंख्या के हिसाब से श्वानों के काटने के मामले में भी इंदौर नंबर वन हो गया है। एक जनवरी 2019 से लेकर 31 दिसंबर 2019 तक इंदौर शहर में आवारा श्वानों ने बत्तीस हजार चार सौ चौवालीस लोगों को अपना शिकार बनाया है। अस्पताल प्रबंधनों की माने तो शहर भर के सारे निजी अस्पतालों में इलाज कराने वाले श्वान पीड़ितों की संख्या को जोड़ा जाए तो ये आंकड़ा बहुत ज़्यादा है। ये आंकड़े कई हॉस्पिटल के हैं और हॉस्पिटल प्रबंधन के अनुसार जनवरी 2019 में 3000 से ज़्यादा लोगों को श्वान ने काटा और इसके बाद हर महीने ढाई हज़ार से ज़्यादा लोगों को श्वान ने अपना शिकार बनाया है। अगस्त 2019 में लोग श्वानों का कम शिकार हुए हैं। पिछले साल अगस्त के महीने में 2000 से भी कम लोग शिकार हुए। वहीं श्वानों के सबसे ज़्यादा शिकार 2019 की शुरुआत साल के जनवरी और आखिरी माह दिसंबर में हुए हैं। इन सभी पीड़ितों को रेबीज़ के चार चार निःशुल्क इंजेक्शन लगाए गए हैं, जिनकी बाजार में कीमत इकतीस करोड़ चौबीस लाख चार हज़ार रुपये बताई जा रही है। ये आंकड़े हुकुम चंद अस्पताल प्रबंधन के हैं और अस्पताल की माने तो प्रति माह के हिसाब से साल भर में जो आंकड़े सामने आए हैं उस हिसाब से मध्य प्रदेश के महानगरों भोपाल, ग्वालियर, जबलपुर से इंदौर इस मामले में आगे निकल गया है। यानी मध्य प्रदेश में श्वानों के काटने के मामले में नंबर वन शहर इंदौर बन चुका है। इसके अलावा जनसंख्या घनत्व और क्षेत्रफल के हिसाब से भी इंदौर देश में नंबर वन हो चुका है। 2019 के आंकड़ों की बात करें तो 1 जनवरी से लेकर 31 दिसंबर तक के ये आंकड़े हैं और ये आंकड़े पचास हज़ार पार हो सकते हैं। वहीं नगर निगम के रिकॉर्ड देखे जाएं तो नगर निगम के रिकॉर्ड के अनुसार शहर में लगभग एक लाख आवारा श्वान हैं। इन आंकड़ों में जो उनतीस नए गांव नगर निगम की सीमा में जोड़े गए हैं उन गांवों के भी श्वान शामिल हैं। निगम का दावा है कि पाँच साल में उन्होंने पचास हजार श्वानों की नसबंदी की है। नसबंदी करने का दौर पूर्व महापौर कृष्ण मुरारी मोघे के कार्यकाल में शुरू हो गया था, जो अभी तक जारी है। मगर आश्चर्य की बात यह है कि शहर में जिस तादाद में आवारा श्वानों की संख्या बढ़ रही है उससे जाहिर होता है कि नसबंदी अभियान का कोई असर नहीं हो रहा। असर होने के मामले में नगर निगम के अधिकारी की माने तो नसबंदी अभियान का असर पाँच से दस सालों में सामने आएगा। आंकड़ों की बात की जाए तो जनवरी के महीने में तीन हजार एक सौ अट्ठाईस श्वानों ने लोगों को काटा है। फरवरी में दो हज़ार आठ सौ चौहत्तर, मार्च में दो हज़ार नौ सौ तीन, अप्रैल में दो हज़ार पैंसठ, मई में दो हज़ार सात सौ अड़तालीस, जून में दो हज़ार छः सौ निन्यानवे, जुलाई में दो हज़ार चार सौ पंचानवे, अगस्त में एक हज़ार नौ सौ सितंबर में दो हज़ार एक सौ अट्ठासी, अक्टूबर में दो हज़ार छः सौ उनसाठ, नवंबर में दो हज़ार छः सौ इकहत्तर, दिसंबर में तीन हज़ार एक सौ इकसठ, यानी साल भर का हिसाब लगाया जाए तो टोटल होगा बत्तीस हज़ार चार सौ चवालीस। जनवरी से लेकर दिसंबर तक बत्तीस हज़ार चार सौ चवालीस लोग श्वानों के काटने का शिकार हो चुके हैं और ये आंकड़ा बढ़ता ही जा रहा है और इस आंकड़े की पचास हज़ार पार होने की आशंका जताई जा रही है। और सफाई में नंबर एक होने के साथ साथ श्वानों के काटने के मामले में भी इंदौर शहर नंबर वन बनता जा रहा है। Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.